दोस्तों आज फिर से लेकर आया हूं आप लोगों के लिए गेमिंग न्यूज़ का एक और फ्रेश एपिसोड। जो भी लोग गेमिंग मॉनिटर लेना चाहते हैं, मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि एक्सबॉक्स ने भी अपना मॉनिटर ऑफिशियली लॉन्च कर दिया है या करने वाला है, और वो 20 गीगाहर्ट्ज़ पे आपकी गेम्स को सपोर्ट करेगा, वो भी 4K resolution में। लेकिन इसका प्राइस काफ़ी एक्सपेंसिव है, 1600 डॉलर है। तो आप लगा के चलिए कि इंडिया में अगर आपको मिलेगा तो कम से कम कम से कम आपको सवा लाख रुपए इसके लिए खर्च करने होंगे। और इसमें आपको जो पोर्ट मिलेगा वो मिलेगा H D M I two point one का। आपको क्या लगता है अदर कंपनीज का मॉनिटर इतनी कॉन्फ़िगरेशन में कितने रुपए का पड़ेगा? सेकंड पॉइंट पे दोस्तों हम बात करना चाहेंगे साइबरपंक 2077 गेम के बारे में। मैंने आप लोगों को बताया था कि PS4 के लिए ये गेम दोबारा से PS store पे आ चुकी है, लेकिन अभी भी काफ़ी लोगों को PS4 slim में प्रॉब्लम आ रही है, जिनके पास भी फैट या स्लिम मॉडल है। तो प्रो के अंदर तो ये गेम बिल्कुल स्मूथ चल रही है, लेकिन अभी भी स्लिम और उसके अंदर प्रॉब्लम है। तो मेरा आप लोगों को सजेशन है कि अगर आप स्लिम या फैट पर इस गेम को परचेस करने की सोच रहे हैं तो अभी मत कीजिएगा। थर्ड पॉइंट पे दोस्तों मैं बात करूंगा गौतम नाइट गेम की। आप लोगों को पता है कि नई गेम आने वाली है वार्नर ब्रोस कंपनी की, और बैटमैन तो हम सभी को कितनी पसंद है। अब देखते हैं गौतम नाइट कैसी होगी। इसके साथ एक और गेम आ रही है, लेकिन यहाँ पर कंपनी ने बताया है कि गौतम नाइट के जो डेवलपर्स हैं वो अब एक न्यू ट्रिपल ए टाइटल पे काम कर रहे हैं। मुझे लगता है कि गौतम नाइट्स का पूरा काम कंप्लीट हो चुका है और वो गेम अब टेस्टिंग मोड में है, तो शायद 2022 के उसे अर्ली पीरियड में रिलीज कर देंगे। नेक्स्ट पॉइंट पे दोस्तों मैं बात करने वाला हूँ फाइनल फैंटेसी की एक एनिमे सीरीज के बारे में। आप लोगों को पता है कि एनिमे का कितना ज़्यादा आज की डेट में ट्रेंड है और बहुत लोग देखते हैं एनिमे। मैं मुझे इतनी पसंद नहीं है, मैंने सिर्फ डेथ नोट देखी है। लेकिन आपकी फेवरेट एनिमे सीरीज कौन सी है वो बताइएगा कमेंट करके। साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि फाइनल फैंटेसी की जो नाइन्थ सीरीज बन रही है एनिमे की, अभी को प्रोडक्शन में है ये, और ये 8 से 13 साल के बच्चों को टारगेट की जा रही है, यानी कि 8 से 13 साल तक के जो बच्चे होंगे उन्हें सबसे ज़्यादा ये पसंद आने वाली है। इसके बाद दोस्तों मैं बात करूंगा पबजी मोबाइल की। पबजी मोबाइल का जब से रिलीज हुई है तब से कॉन्ट्रोवर्सी शुरू हो गई है कि चाइना कंपनी को उसे डाटा दिया जा रहा है, लेकिन ये बात खुद कंपनी ने भी एक्सेप्ट की है। बीजीएमआई जिन्होंने बनाई है क्राफ्टोन ने, उन्होंने खुद इस बात को एक्सेप्ट किया है और उन्होंने ट्विटर पे पूरा पब्लिकली उसे पब्लिश किया था, लेकिन थोड़ी देर में उसे हटा भी दिया गया। लेकिन काफ़ी सारे लोगों ने उसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लिया और उसकी पूरी डिटेल सेव्ड है काफ़ी लोगों के पास। तो मुझे लगता है कि यार ये चीज़ बहुत गलत है और इससे कहीं ना कहीं लोगों का जो ट्रस्ट है वो ब्रेक होता है। लास्ट सेकंड पॉइंट पे दोस्तों मैं बात करना चाहूंगा इलेक्ट्रॉनिक आर्ट्स की न्यू गेम के बारे में। आपको पता है 22 जुलाई को इनका इवेंट होने वाला है और मैंने आपको बताया था कि एक न्यू गेम का वो ट्रेलर रिवील कर सकते हैं, तो अब पता चल गया वो गेम का नाम होगा डेड स्पेस। तो डेड स्पेस अगर आपने नहीं खेली होगी तो प्ले स्टेशन 3 पर बहुत ही अच्छा टाइटल था। अब देखते हैं कि इस गेम को ये रिबूट कर रहे हैं या इसका कुछ नया सीक्वल हमें देखने को मिलेगा। और लास्ट पॉइंट पे दोस्तों मैं बात करना चाहूँगा मार्वल यूनिवर्स की नई मूवीज़ के बारे में। तो आपको मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पर आप लिस्ट देख सकते हैं, Venom 2, Spiderman 3, Marvels, Spiderman versus 2 और क्रेवन द हंटर. ये सारी फिल्में जो हैं अपकमिंग हैं और ये सारी फिल्में थिएटर पे देखने में मज़ा आएगा। I hope so कि अब ये कोविड की प्रॉब्लम पूरी तरह से ख़त्म हो जाए और थिएटर जल्दी से ओपन हो तो हम इन सारी फिल्मों का मज़ा ले सकें। और जाते जाते दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि मैंने नमोकार सिनेमा पे वीडियो गेम की एक नई सीरीज शुरू की है, यानी कि जो वीडियो गेम पर बेस्ड फिल्में बनी हैं या सीरीज़ बनी है उनका सारा आपको शॉर्ट रिव्यू मिलेगा मेरे नमोकार सिनेमा चैनल पे। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो प्लीज़ आप जाकर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। वहाँ पर मैं ज़्यादा लंबी वीडियोस अपलोड नहीं करता, सिर्फ एक मिनट का रिव्यू देता हूँ और वो भी स्पॉइलर फ्री होता है, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी देखने में और आपको मज़ा आएगा।